अगर हम फार्मेसी करना चाहते हैं तो कितना स्कॉलरशिप आएगी, छात्रवृत्ति डी फार्मा या बी फार्मा स्टूडेंट को मिलती है कि नहीं मिलती है, मिलती है तो कौन सी मिलती है, क्या स्कॉलरशिप के दम पे डी फार्मा या बी फार्मा किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है, उसके लिए क्या कुछ Eligibility Criteria है, क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, क्या रूल्स रेगुलेशन है, करेंगे कंप्लीट डिटेल से डिस्कस। अगर आप जानना चाहते हैं डी फार्मा या बी फार्मा या Pharmacy Scholarship के बारे में तो यह वीडियो आपको संपूर्ण जानकारी दे देगी। वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखना पड़ेगा। देखिए मेरे भाई, अगर आप डी फार्मा या बी फार्मा या एम फार्मा में एडमिशन लेना चाहते हैं, कहने का मतलब कि अगर आप फार्मेसी करना चाहते हैं और आप ये जानना चाहते हैं क्या स्कॉलरशिप फार्मेसी में मिलती है कि नहीं मिलती है, मिलती है तो कितना मिलती है, डी फार्मा स्टूडेंट को कौन मिलती है, बी फार्मा स्टूडेंट को कौन सी स्कॉलरशिप मिलती है, एंड एम फार्मा या पीएचडी करते हैं तो हमें कौन सी स्कॉलरशिप मिलती है, तो आज के इसी वीडियो में मैं कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ आपको। यहाँ पर मैं वीडियो को ज़्यादा से लंबा ना करते हुए अगर मैं बताना चाहूँ आपको तो डी फार्मा या बी फार्मा अगर आप कर रहे हो तो आप ध्यान से सुनिए। डी फार्मा बी फार्मा कर रहे हो तो आप ध्यान से ये सुनो कि आपके लिए कोई अलग से स्कॉलरशिप नहीं मिलती है। अगर आप डिप्लोमा के कोर्स कर रहे हो तो बहुत से डिप्लोमा के कोर्स होते हैं, चाहे वो आप फार्मेसी में कर रहे हो diploma, D pharma, diploma in pharmacy या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग या डिप्लोमा का और भी कोई कोर्स आप कर सकते हो, सभी को एक ही स्कॉलरशिप मिलती है। इसी के साथ अगर आप बी फार्मा कर रहे हो तो आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, आपको भी एक ही स्कॉलरशिप मिलती है। ये होती है हायर स्टडी के लिए स्कॉलरशिप जो मिलती है, सबके लिए सेम ही होती है। तो यहाँ पे Pharmacy Scholarship अलग नहीं है डी फार्मा और बी फार्मा स्टूडेंट के लिए। और जो Eligibility Criteria है सबके लिए सेम ही होती है। अगर आप डी फार्मा कर रहे हो यानी फार्मेसी कर रहे हो या नर्सिंग कर रहे हो या इंजीनियरिंग कर रहे हो या कोई और टेक्निकल कोर्स कर रहे हो तो आपकी या फार्मेसी की कोई अलग से Eligibility Criteria नहीं है। हम बात करें क्या होता है तो देखिए यहाँ पे बहुत से अलग-अलग चीज़ें मैटर करता है, लेकिन जो सबसे मेन है वो है आपके फैमिली का इनकम, यानी छात्रवृत्ति पाने के लिए आपको फैमिली का इनकम जो है जनरल या ओबीसी के लिए ढाई लाख से कम होना चाहिए। ये अलग-अलग के लिए थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, थोड़ा स्टेट वाइज भी चेंज हो सकता है। लेकिन अगर हम बात करें यूपी स्कॉलरशिप या नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल की तो लगभग लगभग सेम ही Eligibility Criteria है कि जनरल और ओबीसी के लिए ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपका ईयरली इनकम आपके फैमिली का, यानी जो आपके पेरेंट्स है उनका। इसी के साथ साथ आपके फैमिली मेम्बर में कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए, वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो। इसी के साथ आपका जो इनकम है वो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ढाई लाख से कम होना चाहिए। अगर एस सी एस सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे इनकम की बात की गई है वो दो लाख की गई है। इसी के साथ आपके पेरेंट्स में जो है कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए।
इसी के साथ यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट का डाउट होता है कि परसेंटेज कितना होना चाहिए मेरा प्रीवियस ईयर या मेरा टेंथ में या ट्वेल्थ में। तो यहाँ पे जो होता है, जैसे ही आप डी फार्मा कर रहे हो या बी फार्मा कर रहे हो, किसी भी डिप्लोमा ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में आप हो या फर्स्ट सेमेस्टर में हो, तो उसके प्रीवियस ईयर में जो भी आपका रिजल्ट बना है वो सिक्सटी परसेंट से एबव होना चाहिए, एक एवरेज है। ज़रूरी नहीं है कि सिक्सटी परसेंट से कम है उनका स्कॉलरशिप नहीं आएगी, उनका भी आ सकती है। ये क्यों? क्योंकि एक फंड डिसाइड होता है। अगर हम बात करें यूपी स्कॉलरशिप की, तो जो भी फंड होगा उसके अकॉर्डिंग ही तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। एग्जाम्पल अगर मैं आपसे थोड़ा सा बताना चाहूँ तो समझ लीजिए कि मैं Udit Pharmacy अपने आप में एक सरकार हूँ, राइट। मेरे पास एक लाख रुपए है, मैं उस रुपए को चाहता हूँ कि स्कॉलरशिप के रूप में उन्हीं स्टूडेंट को दूँ जो थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड उनका ठीक नहीं है, मतलब फाइनेंशियल कंडीशन उसका ठीक नहीं है, लेकिन पढ़ने में ठीक ठाक है। तो हम क्या करेंगे कि आपसे फॉर्म फिलअप करवाएंगे कि आप बताओ आपके फैमिली का इनकम क्या है, और इसी के साथ साथ अपने मार्कशीट वगैरह को अपलोड करो, अपना आधार कार्ड वगैरह अपलोड करो, जो भी है, ताकि हम चेक कर सकें, क्योंकि आधार कार्ड से सभी चीज़ें लिंक होता है, आपको पता होगा कि चेक कर सके आपका क्या हिस्ट्री है, आपके अकाउंट की क्या हिस्ट्री है, इसी के साथ आपका इनकम का क्या हिस्ट्री है। तो ये सभी चीज़ें पता करने के बाद और आपके मार्कशीट को देखने के बाद हम डिसाइड करेंगे कि अभी के टाइम पे मेरा एक लाख रुपए का बजट ही है, तो एक काम करो कि साठ परसेंट से एबव जितने भी स्टूडेंट हैं उनको सबको देख करके देखो तो क्या सबको स्कॉलरशिप मिल सकती है। तो अगर मिल सकती है तो ठीक है, नहीं एक काम करेंगे हम कि देखेंगे सेवेंटी परसेंट से एबव वाले देखो कि सेवेंटी परसेंट से एबव है और उसके फैमिली का इनकम भी कम है और इसी के साथ साथ वो पढ़ने में ठीक ठाक है, तो स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप दे दी जाएगी। तो ये होता है, यानी यहाँ पे भी ऐसे कंफर्म नहीं है कि सिक्सटी परसेंट से प्लस आपका यहाँ पे परसेंटेज है, आप पढ़ने में ठीक ठाक है, आपकी फैमिली की इनकम भी कहीं ना कहीं दो लाख या ढाई लाख से कम है, फिर भी आपको स्कॉलरशिप नहीं मिल सकती है। बिकॉज इसलिए क्योंकि गवर्नमेंट का शायद फंड नहीं होगा। लेकिन अगर गवर्नमेंट का फंड है तो स्कॉलरशिप आपको साठ परसेंट से कम है फिर भी मिल सकती है। लेकिन हाँ, कहीं कहीं अगर आप नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के वेबसाइट पर जाके एलिजिबिलिटी देखोगे कि क्या एलिजिबिलिटी है जो प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप है, तो उसमें क्लियर बताया गया है। तो जिस भी स्कॉलरशिप का फॉर्म आप फिलअप कर रहे हो उसका एक बार Eligibility Criteria जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बात करें तो अलग-अलग यहाँ पे स्कॉलरशिप होती है, अलग-अलग स्टेट की, अलग-अलग यहाँ पे सेंट्रल लेवल की भी स्कॉलरशिप होती है। इसी के साथ साथ महिलाओं के लिए कुछ, यानी जो गर्ल्स हैं उनके लिए अलग ही स्कॉलरशिप है। प्राइवेट बहुत से कंपनियाँ हैं जो स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती हैं, कुछ अपने फ़ायदे के लिए, कुछ समाज कल्याण के लिए, यानी समाज कल्याण विभाग तो स्कॉलरशिप देता ही देता है, लेकिन जो एनजीओ या अलग-अलग से संस्था कंपनी है वो भी स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती हैं। इसके बाद हम बात करें जीपैट क्वालिफाई करने के बाद अगर आप एम फार्मा करते हो तो आपका फैमिली का क्या इनकम है, आपके फैमिली में कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या नहीं है, इसी के साथ आप पिछले आपके मार्कशीट का क्या हिस्ट्री रहा है, कैसे आप पढ़ने में थे, कोई मैटर नहीं करता। अगर आप जीपैट क्वालिफाई किए हो तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। ये अराउंड बारह हज़ार चार सौ या पाँच सौ रुपये के करीब में है। इसके बारे में आप कंप्लीट चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें पीएचडी वगैरह के लिए तो उसमें भी अगर आप क्वालिफाई कर चुके हो जीपैट तो उसमें भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। नाइपर क्वालिफाई करने के बाद भी स्कॉलरशिप मिलती है। इसमें भी कोई Eligibility Criteria कैसे टर्म्स एंड कंडीशन नहीं होता है, एक एग्जाम होता है, उसको क्वालिफाई करना पड़ता है आपको। तो मुझे पता है कि शायद अभी तक ये वीडियो आप देख रहे हो तो बहुत से स्टूडेंट वो लोग देख रहे होंगे जो डी फार्मा या बी फार्मा करते हो। डी फार्मा बी फार्मा से अगर आप हायर स्टडी की प्लान बना रहे हो तो हमें पता है कि आपके फार्मेसी सर्कल के जो ग्रुप हैं, क्लासमेट हैं, उनसे आप ये डिटेल जानकारी ले सकते हो, आपको ऑब्वियसली अब बता देंगे। अभी मैं जो बात किया हूँ इस वीडियो में कंप्लीट बात किया हूँ डी फार्मा और बी फार्मा स्टूडेंट को लेकर के कि समाज कल्याण की तरफ से स्कॉलरशिप आपको मिलती है वो एक नेशनल स्कॉलरशिप मिलती है, वो दोनों का लगभग सेम ही क्राइटेरिया है। लेकिन Eligibility Criteria अगर कंप्लीट देखना चाहते हैं तो आपको पता करना पड़ेगा कि आप कौन से स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करो, उसका क्या Eligibility Criteria है। लेकिन मैं इस वीडियो में जो बताया हूँ लगभग सभी का सेम ही होता है। बाकी उम्मीद है फ्रेंड्स कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।